बिहार चुनावों में NDA की जीत हुई और महागठबंधन की हार हुई। आपको ये बताते चलें कि NDA की ओर से नीतीश कुमार, जो कि जेडीयू के प्रमुख भी हैं, वो सातवीं बार मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने वाले हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किस तरीके से जीते और महागठबंधन की किस तरीके से हार हुई? सिर्फ 12,000 वोटों ने महागठबंधन की राह को मुश्किल कर दिया और इन्हीं 12,000 वोटों ने NDA गठबंधन के लिए तमाम राह को आसान कर दिया। इस वीडियो में हम आपको ये कारण तो बताने ही वाले हैं कि किस तरीके से शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत ने भी इतना मैटर किया, लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि वो कौन से मुख्य कारण है जिसकी वजह से NDA की जीत हुई और महागठबंधन की हार। सबसे पहले बात करते हैं वोट की। जी हाँ, जहां महागठबंधन एम वाई वोट के जरिए आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वहीं दूसरी ओर NDA गठबंधन को कुर्मी वोट भी मिले, सवर्ण वोट भी मिले और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो था उसने भी NDA को वोट दी। दूसरी बात करते हैं इमोशनल कार्ड की। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर नीतीश कुमार ने बिहार की जनता के साथ एक इमोशनल कार्ड खेला, जहां नीतीश कुमार ने यह कहा अपने आखिरी चुनाव के मतदान जो हो रहे थे उससे ठीक पहले, यानी कि 5 नवंबर को, कि ये मेरा आखिरी चुनाव है इसलिए जिता ही दीजिए। तो वहीं दूसरी ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी जितनी भी रैली बिहार में की उसमें उन्होंने एक बात का जिक्र किया और वो था जंगल राज। तीसरी बात करते हैं, आपको बता दें कि जो एंटी NDA के जो वोट थे वो बढ़ गए। आपको ये बताते चले कि महागठबंधन की सीमांचल में एआईएमआईएम ने काफी नुकसान किया और यही वजह है कि सीमांचल के एरियाज में महागठबंधन को बहुत बुरा नुकसान हुआ, वो भी तीसरे चरण के जो मतदान थे जिसमें कि महागठबंधन ये उम्मीद जता रहा था कि उसमें उसे सबसे ज्यादा वोट मिलेंगे। और तीसरा बात कर, तीसरी बात करते हैं कि नीतीश और मोदी आ, सरकार ने जो कैश ट्रांसफर स्कीम जो दी थी उससे जनता काफी खुश हुई। और तीसरी बात यह थी कि महिलाएं जो जिस तरीके से शराबबंदी बिहार में की गई थी, युवा जो थे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इंप्रेस थे और यही वजह, यही कारण थे जिसकी वजह से NDA को जीत मिली और महागठबंधन को हार मिली। लेकिन अब बात करते हैं वोट्स की। मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि किस तरीके से 12,000 वोटों से NDA की जीत हुई और महागठबंधन की हार हुई। अगर इसे प्रतिशत में देखा जाए तो ये सिर्फ शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत हुआ। यानी कि अगर आपको बताते चले कि इस पूरे चुनाव में किस तरीके से NDA को कुल मिलाकर जो वोट मिले थे वो थे एक करोड़ सत्तावन लाख एक हजार दो सौ छब्बीस वोट। तो वहीं महागठबंधन को मिले थे एक करोड़ छप्पन लाख अट्ठासी हजार चार सौ अट्ठावन वोट। अगर आप इसे प्रतिशत में देखें तो NDA को सिर्फ सैंतीस दशमलव दो छह फीसदी वोट मिले थे। तो वहीं तेजस्वी यादव की अगुवाई में जो महागठबंधन बनाया गया था जिसमें तमाम पार्टियां थी, उसे जो वोट मिले थे प्रतिशत में वो थे सैंतीस दशमलव दो तीन प्रतिशत। इससे आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से जो गठबंधन है वो जीत से सिर्फ और सिर्फ शून्य दशमलव शून्य तीन फीसद पीछे रह गया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आरजेडी इस वक्त बिहार चुनावों में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, क्योंकि उसे मिले हैं पिचहत्तर सीटें। तो वहीं दूसरी बात करें बीजेपी की, तो दूसरी इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी बनकर बीजेपी उभरी है, जिसे कि चौहत्तर सीटें बिहार चुनावों में मिली हैं। आपको 2015 में भी लिए चलते हैं फ्लैशबैक में, जहां पिछले चुनावों में भी आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। हालांकि सीटें इस बार कम हुई हैं, लेकिन इस बार भी आरजेडी ने अच्छा प्रदर्शन करते हुए पिचहत्तर सीटें बिहार चुनाव में जीती हैं। लेकिन इस बार सिर्फ और सिर्फ बारह हजार वोटों से महागठबंधन सरकार बनाने से चूक गया।